को अब करने से पहले हमारी कमटी का नाम है केडिया एडवाइजरी सिस्थ 2004 हम लोग कमाउटि मार्केट में करते हैं मेरा नाम अजय केडिया है और जो भी विउस है आप अप प्रिंट मेडिया लाइव मेडिया में कर देख सकते हैं यह जो सीरीज हमने रखी है, इसका परपस खाली एक education purpose है ना कोई commercial purpose है, हमने इससे पहले दो sessions लिये थे, technical indicator पे, I hope आप लोगों ने काफी जनों ने इसमें अटेंड भी किया था, अगर आप लोगों में से किसी ने अटेंड किया है, I will request them कि आप chat window पे indicator डाल सकते हैं, so that at least we connect with them, कि क्या क्या indicator थे और क्या fundamental है, दोनों को combine करने के बाद, क्या एक final result आता है, तो जिनों ने भी हमारे पहले दो sessions attend किये है, I would request कि आप उसमे, chat window open है, और यहां पे आप update डाल सकते हैं, so let's start with today's session, हमने पहले वाले session में चलो, screen आ गई है, तो मैं आपको बताई देता हूं, पहले हमने देखा था, what is RSI, RSI में कुछ स्टेटर्जिस देखी ती, moving average, moving average में कुछ स्टेटर्जिस देखी ती, then MACD, moving average, prevention and diversion, जहां पे हमने कुछ स्टेटर्जिस देखी थी, ballinger band, vortex, choppy indicator, super trend, DMI, fibonacci retracement, और last में हमने सब्सक्रेंट जो देखा था, वो देखा था, वो दे बना सकते हैं, तो, आप में से, जिनों ने भी इसको attend किया है, I will request, in case, अगर आपको कुछ queries है, so you can update, meanwhile, मैं मैं मेरी team को request करूंगा, Google form, feedback के लिए, जो link है, वो आप share कर सकते हैं, So let's start with the fundamental analysis, क्यों important है, तो fundamental, जिस जन से हमने technical देखा था, technical क्यों important है, क्योंकि वो हमें price बताती है, कि कहां पर हमें profit book करना है, कहां हमें entry करनी है, और कहां तक हम, हमारा ये price move जा सकता है, let's say example, सोने चांदी में, सोने चांदी में हमने एक बेत्यासा तेजी आती में देखी बट ये तेजी कहां तक जा सकती है, इसका जो calculation है, वो हम लोग technical के द्वारा कर सकते हैं, otherwise fundamental खाली आपको ये बताएगा, कि कमार्टी में तेजी है, बट कितनी तेजी है, कहां तक जाएगा, वो हमें नहीं पता रेता है Okay, so fundamental condition and determined for long term price trend, so जैसे मैंने मेरे पहले session में बताएगा, जबी भी आपको ये trade setup ले होगे, तो उसमें आपको higher chart frame से lower chart frame तक देखना पड़ेगा, रोईजी, Ichimiko का session अमने last ले चुके थे, in case अगर आपको doubt है, तो मेरी टीम आपको link share कर देगी, things are being available on YouTube also, And the 4th session, we will take the other mangalwar, purely Q&A लेंगे, और live charts देखेंगे, जैसे हमने इची वीकोप, हम 4-5 आपको नए calls निकाल के दिखाएंगे, Seasonality है तो वो कैसे impact कर रही है, so I will try my best, कि next session में जो भी अगर आपकी queries है, वो हम लोग कमाइन लेंगे, So fundamental conditions, अगर आपको पहले से पता रहेगी कि long term market तहां जाना है, तो accordingly आप अपी positioning बना सकते हैं, Can set price globally, take a example, हमने देखा कि सुने चांधी के लिए जो factors थे, like interest rate में कटाथी, inflation, recession, then ETF में buying, ये जितने भी factors थे, ये सभी gold और silver को support कर रहे थे, But support कर रहे थे, तो कितने कर रहे थे, वो हम technical के जरी पता कर सकते हैं, जबकि जो fundamental news थी, उसको हम देखकर, ये assume कर सकते थे, कि हमें short करके नहीं चलना है, हमें long करके ही काम करना है, फिर एक seasonality pattern है, जो मैंने आज के session में लिया है, उसमें आपको ये पता चल जाएगा, कौन से मैंने में market में तेजी रहेगी, या मंदी रहेगी, let's say example है, firecrackers, तो firecrackers का एक fix है, कि आप कभी भी उसमें जो sales देखोगे, वो September, October में ही देखोगे, क्यों, October end या November में दिवाली आ जाती है, but January, February में उसमें sales में tip देखते हो, तो generally, seasonality is most important in commodity, protection against inflation, जब हमें पता है कि inflation के data को अगर मैं देखता हूँ, तो हमें पता चल जाएगा, inflation बढ़ता है, तो definitely inflation बढ़ता है क्यों, commodity की वज़े सी, so inflation के data है, इंको भी आप देखते है, तो एक advantage मिल जाता है कि fundamentally, अगर inflation बढ़ता है, अगर inflation बढ़ता है, अगर inflation बढ़ता है, जैसे weather conditions है, तो हम देखते हैं कि weather condition में कुछ भी changes हाईगा, इंको पड़ेगा, इंको पड़ेगा, वो commodity बढ़ेगा, भाव जो आते है, 10 gram के आते हैं, एक टिक पर हमें 100 पर मिलता है, similarly, silver 30 kg का है, एक kilo का भाव आता है, टिक साइज 1 रूपी का है, और profit और loss 30 रूपया होता है, लैड है, 5 metric ton का एक kilo का भाव आता है, पांच पर से का टिक साइज है, और उसके साब से हम price को मूँ धाई जाए के price का मूँ हम लोग generally देखते हैं, अगरी में भी same way, soya bean है, soya bean 5 metric ton का lot size है, caster 5 metric ton का है, तो इस दंसे हमको at least यह पता होना चाहिए, कि market को हैं अंदर क्या lot size है, उसके accordingly भी हम लोग positions हमारी बना सकते हैं, so let's start with today's session, सबसे पहले है agri desk, agri desk इसके लिया है, अगर आप agri market को, जैसे हम लोग, can someone help me out, अगर हमको यह देखना है, कि share market में आज तेजी हुई है, तो हम लोग क्या देखते हैं, तीवी पे ऐसा कुछ है, इंडिकेटर जिसको देखतर हमें पता चल जाए, क्या share market में तेजी हुई है, quickly chat window पे आप डाल सकते हैं, आप पर जवाब, session को interactive रोको, so that आपको भी example की साथ समझ में आएगा, कि कैसे हम लोग उसको watchful कर सकते हैं, quickly chat window पे अगर निफ्टी, thanks Raj, तो definitely अगर हम निफ्टी को देखते हैं, तो आज निफ्टी ने solve point की तेजी दिखाई है, तो निफ्टी को देखते हैं, हमें पता चल जाएगा, कि मार्केट में तेजी आई है, या मन्दी आई है, तो अगरीडस आपको प्लेटफॉम पे मिल जाएगा, हमारे प्लेटफॉम मिल जाएगा, या एच्छी वेबसाइट पे आप जाएगे, तो मिल जाएगा, लेकिन पुद जो ये index है, ये cash settled है, मतलब जैसे nifty है cash settled है, वैसा ही है, negatively correlated है, और वेटेज इसमें properly 10 commodity का दिया हुआ है, सभी sector को cap किया हुआ है, जिसकी वजह से एक prudent new मिल जाता है, कि अज़ अगर अगरीदेस्में तीजी है तो इसका मतलाओ अगरी में तीजी है तो क्या होगा निफे टूटे गी या बढ़ेगी बहुत बहुत बार हमने देखा था कि निफ्टी ओर्बार्ट ए निफ्टी टूपने वाली थी बट रिलाइंस में जिस दंग से इंवेस्टर वीसी कैपिटल आ रहा था हमने तुरंद रुट से देखा के प्राइज के अंदर निफ्टी भी उपर आ गई ती रिलाइंस को लेकर तो सब्स्यादा जो वेटेज है इसके अंदर सोया बीन चैना कैस्टर सीड गवार सीड दें रिफाइं स्वया ओई कॉरिएंडर जीरा इस दंग से इसके अंदर वेटेज है तो अगर अगर कैन सम्वन चेक विस्टर इंपन को आवाज ये अमाय ओडिवल चैट मिड़ों पर डाल सकते हैं यह सर यह ओडिवल अगर आपके साइट से कोच इशू होगा तो वेटेज से हमें यह पता चल जाता है कि अगर चैने में बड़ी तेजी आती है तो यह प्री का हम एक कॉल बना का ट्रेड कर सकते हैं अगर आपने देखा कि आज आज बड़ी किरावट रहेगा तो अब दस कमार्टी में किसी का भी बड़ा वेटेज जैसे तो यह नहीं अगर कोई भी आपको सिगल कॉल मिल जाता है यू मिल जाता है यह ज़िए आज बड़ी किरावट रहेगी तो यह अगर गिरावट रहती है तो अग्री डेस्ट में भी रहेगी रहेगी तो वहां पर आप अपना पोजिशनिंग परा सकते नहीं कुछ सेंपल कॉल्स लाया हूं जो आपको बताऊंगा यहां पर अमने कुछ प्राइज पर्फॉमेंस इस हिट मैं बताया है जैसे एग्री डेस्क में 31 अगस्त का जो अग्री डेस्क है यह 0.34 परसेंट अप है अगर अप जा रहा है तो इसमें में वेटेज देखा कि क्यों सा कुछा कैस्टर है कौना परसेंट पुटा हुआ है चैने में तेजी है कॉटन सीड ओएक में 3 परस तो मस्टर में जब 2 परसेंट की तेजी आई 12 परसेंट की तेजी आई 12 परसेंट का वेटेज देगा तो डिस्पाइट हमने कॉटन सीड़ के के अंदर तीन परसेंट की गिरावत देखी उसके बावजूद इंडेक्स के अंदर हमने एक पॉजिटी मूव दिखा विकाज चैना में तेजी ती गवार गम गवार सीड देन मस्टर्ड सोया बीन एंड रिफाइन सोया जिस सभी कमोर्टी में तेजी थी खाली एक या दो कमोर्टी में गिरावट ती इसलिए एग्रिडेस्क में तीजी क्या होगा इंकेस अगर मार्केट उपर गया निफ्टी उपर गई रिलाइंस में मुझे पैसा मिल जाएगा इंकेस नीचे गया तो निफ्टी में मैंने जो च्रॉटतर रखा है वो मुझे हैजिंग अपॉर्टी देगा मतलब बड़ा पॉल जो भी बड़ा पॉल आईगा यहां पर टो गया है तो आपको ट्रॉट्र के लगी है तो प्रेश के अंदर टेजी लग पैक्षे लग लिए तो आप क्या किजिए हैजिंग के लिए ट्टो को बाइकेजी उस्के अगेस्ट अगे इन्स एक्रेश तो इसमें वाल्टिटी नहीं रहेगी ज्यादा करके तो कैश्टर में ज्यादा मोमेंटम आएगा लेट से कैश्टर में एक टकी की तेजी आगई तो एक टकी नहीं आएगी कभी भी तो यहां पर आप कहीना कहीं हाईज करके भी पोजिशन बनाके चल सकते हैं तो यहां पर हमारा उपन रिस्क नहीं रहे अगर पूरा एग्री मार्केट में बड़ी गिरावट है तो डेफिनेटली एग्रीटेस्ट में दबाव ज्यादा रहेगा एस कंपरेट्टू चैना जैसे आज का सीन देख लीजिए चैना सुबह से फ्लेट है जबकि एग्रीटेस्ट में गिर है तो इन सब के चलते अगर मुमेंटम रहेगा तो अपने पर चलेगा और चैना अपने पर तो यहां पर आपन पोजिशन के अंदर आई कॉम्डेक्स आई कॉम्डेक्स बुलियन और बेस्मेटल लाउंच हो गए है अब दिर दिर इनमें भी ट्रेडिंग स्टार्ट हो जा है बलसा मंदी लग रही है कोंसी मंदी किती मंदी नहीं समय में आ रही है आप क्या की जिए आपको बेज दी जैसे आपके आपके पोजिशन है जोगी करिश्मा कैन यू प्लीज मूट मिश्टर सुनिल पुजारा उनका माइक अन है I think he has four button to mute his mic and Mr. Maheshwari का भी प्लीज जो आई कॉंडेक्स क्या हो गया जैसे हमारा निफ्टी है similarly निफ्टी की तरह ही हम उसमें ट्रेड कर सकते हैं तो इससे बेनिफिट क्या होगा सब्स आज अभी सोना चांदी काफी नीचे आ गया है तो आपको लगता है कि मेरा शॉर्ट पोजिशन पर रहे हैं पर जोए है आप सभी से रिक्वेस्ट है आप अपने माइक को मुट मोल पर लखिए अन्नसे यह सेशन के बीच में थोड़ा इस्टर रहता है इनकेस अगर किसी का ऐसा इसा इसू आ रहा है तो यू कन रिमूव डारेक्ट ली करिश्मा प्लीज मेक शूर्ट करना है तो कहिना कहीं मैं क जिसमें 70% bullion gold का weightage and 30% silver का weightage it is as good as gold silver ratio जो लोग gold silver ratio में trade करते हैं वो इसमें benefit ले सकते हैं कुछ strategies है जो अगले कभी sessions में मैं definitely बताऊंगा कि कैसे arbitrage opportunities में बन सकती है वैसे ही base metal के लिए हमारे पास है i-complex base metal index copper का weight is 30% के करीब का है लेट से copper में आपको तेजी लग रही है बट आप individually नहीं बना पा रहे हो तो आप क्या कर सकते हो बड़ी तेजी लग रही है तो आप I-complex का base metal index ले लिए जैसे आप nifty में trade करते हैं ना सेम वे आप इस इंडेक्स में काम कर सकते हैं वैदर इंडेक्स या रेन इंडेक्स भी जल आ रहा है तो आगे जाकर ये इंडेक्स में काम होंगे और ये इस बूड़ आप इस जो से आम लोग निफ्टी में trade करते हैं सेम वे आप trade कर सकते हैं जो लेट्स मुड़ तो सम्टमिकल डेटा पांट विचाथ इंडेक्टिंग अवर कमोर्टी मार्केट एन एकोनोमिक इंडेक्र इंडेक्स पांट अपको एकोनोमिक डेटा पांट कहां से मिल सकता है कैन समबन हेल्प मी कोई आइडिया आपको एकोनोमिकल डेटा और यह क्यों इंपेक्ट पर आप जैसे स्क्रीन पर देख रहे हैं तो यह यूएस से लेट से पेंडिंग हों से तो नाम आप तीन बार पड़ो नाम तीन बार पड़ोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा पलूंबर्ट से मिल सकते है वेरी गूट और इंवेस्टिंग डाट कम सब से बेस्ट है वेबसाइट इक और है कर और कहां से मिल सकता है हमें तो आप तीन बार ये डेटा पढ़िए जैसे पैंडिंग होम सेल्स मंत और मन पैंडिंग होम सेल्स मतलब जो होम सेल्स का डेटा है इसके बारे में बता रहा है यह अभी क्या बता रहा है प्रिवियस्ली यह डेटा था 44.3 परसेंट और इसमें एक्सपेक्टेशन है कि यह डेटा ड्रॉप होगा तो हमें पता चल जाता है होम सेल्स का डेटा ड्रॉप हो रहा है मतलब वहां पर सेल्स नहीं आ रही है यह यहां पर क्या दिखा रहा है ISM एक डिटा जो यह डेटा था 52.6 और एक्सपेक्टेशन मार्केटर के एक्सपेक्टेशन है यह डेटा बढ़कर आएगा 53.6 बट एक्ट डेटा कितना आया 54.2 तो हमने देखा हमारा जो यह डेटा है एक को प्रिवियस के मुकाबले बहुत अच्छा बढ़कर आया है फ्लस फोरकास्ट को को भी बीट किया है यह डेट मेंज मार्केट के अंदर थिंग साव बिन फॉसेट्यू मैनुफेक्ट्रिंग एक्टिविटी बढ़ेगी तो बेस्मेटर को सपोर्ट होगा मैनुफेक्रिंग मतलब फैक्टरी तो फैक्टरी के अंदर चीजे अगर इंप्रू होती है मतलब अब यह डेटा किसको इंपक्रेगा मैनुफेक्टिंग एक्टिविटी को मैनुफेक्टिंग का लगता है वी नीड बेस्मेटर तो बेस्मेटल प्रिजस विल है फॉसक्रेटिव ए प्युच्विट इंपक्ट एग अलसो कि यह जित्ता भी डेटा होता है यह जनली कुषा तो लादा इंपक्ड करता है और करनden से डिराइव ओकर हम कमोंदंवे कि नीचे जाएगा ओके और कोई तो अगर कोई कंट्री में मैंनुफेक्शन की एक्टिविटी भढ रही है मतलब इंप्रूमेंट आ कि इंप्रूमेंट आयेगा का दॉलर नीचे एप्र जाएगा, डॉलर विल अप्रीशी डालार है, तो डॉलर में ठेजरी आएगी टॉलर का दुसमन कॉन और है ईड़ो डॉलर दुसमन है टॉलार का, गोल्ड है अगर डॉलर में तेजी तो सोना चांदी गिरावत, डॉलर में तेजी तो Еरो में घिरावत, पाउंड में गिरावत, तो इस दंख से हम को इके और और डॉलेट निकाल कर काम करना पड़ेगा। तो आपको data अगर आपने दो बर पढ़ा आपको एक आईडिया लग जाएगा ये से हमने देखा monetary policy की समरी आपड़ी कि ये speech है तो speech में हमें क्या देखना पड़ता है हमें देखना परता है कि इनका tone क्या है economy को लेकर या advance GDP quarter on quarter तो पहले GDP का data क्या दिखारा था कि पाइप परसेंट फिर इनों ने एक्स्टिमेट किया ये तो माइनस 34 परसेंट आएगा मतलब एकॉनमी बहुत ज्यादा खराब हो सकी है बटी ग्रीन क्यों आया सर आपने तो बुला था कि माइनस से और मैंज तो खराब होगा लेकिन हमारा एक्सपेशन क्या था कि माइनस 34 आएगा आया किता माइनस 32 इसकी वज़े से यह डेटा में डॉलर को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा थोड़ा मिलेगा ज्यादा नहीं मिलेगा क्यों ओर आल तो पिसली बार की मुकाबले सीनेर्यों कराब ही है बट आप समझें कि फ्यूचर मार्केट में जभी आप ट्रेड कर आप एक चीज बताता हूं कौन लोग फ्यूचर को यूज कर रहे हैं मैंने वैसे लिंक भी दी है उपर आप चीज तो लिंक क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं अब सब मार्केट रियक्ट कर चुका होता है बराबर है इसकी लिए तो हम एस्टिमेट के उपर काम करते हैं एक जिए अंदर है वह अलग डेटा पॉइंट अब मेटल के लिए मापे ऑप्शन है लेट साइड कॉर्ण पर लोगों पर आप क्लिक करोगे तो आपको डेटा पाइंट के खाली मेटल्स के ऐसे देटापॉइंट मिलेंगे जो खाली मेंटर्स को इंपक्त करता है जैसे अलमी इन्वेंट्री ले मिल जाएगी यह आइकेंट चैलेंग और कहीं पर नहीं दिलेगा आपको इंवेस्टिक पर मिल दी बट यहां पर आप देखेंगे तो आपको शॉर्ट करके मिल जाएग लुके से इंवेंट्री अना है जर्मनी से एकॉनОमी के जानी मेक्टिमेंट तरह एन मेक्ची को से अंडेशी प्रोडेक्शन का डिकास अनॉफ से प्रक्शन डिटाइट यूसे को ब्यूद प्यूदिंट अधिया अग्चुछ अगर एक्चुल और जादा-माइनस में करोगे तो आपको रेड कलर का लोगो दिखेगा इस लोगो को अगर आप उपन करोगे तो आपको खाली मैटल की ही न्यूज मिलेगी लेकिन आप में से कोई है जो बोलता है मैं तो खाली कुरूड में या एंजी में काम करता हूं मुझे सब नहीं चीए तो उधर आपको इस मिलेगा जिसमें खाली एंदर्चिल न्यूज और एनर्जी का डेट आएगा जैसे बाराज अगस्त बुद्वार को API का वीखली डिटा आएगा यूएस से बाराज अगस्त मतलब कल करूड की इंवेंट्री आएगी और इंवेंटरे में देखो क्या दिखा रहा है पहले –7.4 था अब –3.4 आएगा मतलब inventory में डॉप है लेकिन ये भढ़ रही है inventory पहले –7 था अब inventory भढ़ रही है तो कहिना कहीं ये क्रूड के लिए negative हो सकता है फिर हम लोग इधर पूरा data भी देख सकते हैं कि जैसे पहले हमने expect किया था माइनस 10 और फ्रकास्ता माइनस 3 बट आया क्या आप बढ़कर आया इसके लिए क्रूड में तेजी आगई तो हमेशा हम देखते क्या हो रहा है कंटिन्य क्रूड में जब डेटा आ रहा था तो माइनस बढ़कर तो मुझे भी पता चलेगा और आपको भी उसका benefit होएगा नहीं तो Forex Factory के अंदर आप जाओगे आपको यह पेज नहीं दिखाई देगा have you got this page आपने चेक किया metal का page और energy का page quickly आपने click करके चेक किया जितना जल्दी आप response करोगे उतनी नई चीज मैं आपको सिखाने वाला हूं I can guarantee यह जो चीज थी energy page और metal page दस में से मुश्किल से एक या दो जनने सुना होगा तो यहां पर आपको metal की news और metal का data आपको तुरंद मिल जाएगा similarly normal में जो हमको मिलता है उतके अंदर सभी currency से related data मिलता है like unemployment data यहां पर हमको मिल जाता है कि पहले का क्या data था कोई news है तो वह भी news related stories हमको मिल जाएगी इससे आपको एक idea लग जाएगा very good very good please keep on updating on chat window तो अच्छा रहेगा कि में भी पता चलेगा जो मैं करना चाहरा हूं वह करना हो रहा है कि एक होता है एलमी का stock जिदन से हम लोग हमारे telegram channels पे देते हैं इससे भी आपको पता चल जाएदा लेट से जैसे copper copper के stock में बढ़त रही है या aluminum का stock down by 40 sorry 4225 इसका मतलब आज में support रहेगा तो कभी यह data भी important होता है इसके दो टाइप का data होता है एक होता है मार्केट का sentiment क्या है अगर सब्सक्राइब में डिमांड नहीं है तो कैंसल वारेंट में जो यह फॉल फॉल नहीं आता बढ़कर आता है जैसे अगर हम देखे बढ़ रहा है तो इसका मतलब लोग जो पहले बोल रहे हैं कि मैं डिलीवरी दे दूंगा अब वो डिलीवरी नहीं दे रहे हैं क्यों नहीं दे रहे हैं उनको तेजी लग रही है तो इसका इंपेक्ट पॉजिटिव पड़ेगा जैसे कॉपर है कॉपर में कैंसल वारेंट में ड्रॉप आया है मतलब पहले मैंने आपको और दिया कि ठीक है मैं आपको हजार तन डिलीवरी दे दूंगा अब बाद मुझे लग रहा है कि अरे में को तो लग रहा है कि सिनेरियो से वर्षा नाव विल गो वित स्टॉक लेवल अब स्टॉक लेवल हुता कहा है तो कमोर्टी के अंदर देर है अन नमबर ओ तिंग्स लाइक एगरी कमोर्टी के लिए यह मैंने एक सीट निकाली है एंशीए एंशी एक से एंशी एक समय एवेराउजिंग का पोजिशन का से मिलेगा उसका लिंग मैने नीचे चैक्ट में डाला हूं आपको इसके बाद यह पिपिटी मेल जाएगी आप खुछ चेक कर सकते हैं इसका बेनिफिट क्या होता है इसका बेनिफिट यह होता है ज जादा लगा हुआ है तो कई ना कई प्राइज में एक नेगेटिव इंपैक्ट पर सकता है और अगर डिलिवरी है नी मार्केट में तो डेफिनेटी प्राइज में बड़ी तेजी जो फंडामेंटली इसमें ट्रेड करते हैं उनके लिए रिपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट है यह M6 के वेबसाइट पे आपको मार्केट ऑपरिशन में वेराउजिंग लॉजिस्टिक में स्टॉक पोजिशन मिल जाएगा इसे इसका लिंक भी मैंने आपको ग्रूप में डाल दिया है और मैं आपको इसमें एक आगे एक्जांपल बताऊंगा तो आपको और ज्याद होगे इसमें आपको यह पता चल जाएगा कि अंदर कितना माल पड़ा हुआ है let's say Jira अगर माल जादा है तो देफिनेटली मार्केट में दबाव रहेगा देन गौर्मेंट नेफेट जो लोग एगरी में टेट करते हैं उनके लिए यह रिपोर्ट बहुत इंपोर्टेंट है यह रिपोर्ट मिलेगी कहां से यह मिलेगी नेफेट के वेबसाइट में अगर नेफेट की बाइंग है तो डैफिनेटली में एक बड़ी तेजी देख सकते हैं जैसे मस्टर्ड में नेफेट ने बहुत अच्छी बाइंग की ती इसलिए हमने अगर के बाइंग पेटली से भाव को बावन सो तक का भी रही बदे बदे वे देखा था इसलिंग अगर अगर आप इंपक्ट आता हुआ दिखाई देगा तो इसका भी लिंग हम लोग गूप में शेर कर चुका हूं आप सेव कर सकते हैं और यह कॉपी भी आपको मिल हमने एक लिंक शेर की है गूगल का फीडबेक पॉर्म वहां पर अपना हीमेल आइडी रजिस्टर कर सकते हैं आपको कोई चार्जस नहीं देना यह एक एजूपीशन परफस के लिए हमने बनाया है आपको लिस्ट मिल जाएगी वहां पर आप पीपीट में चेक कर सकते हैं अब वेदर कंदिशन के आपको कमयोडी यह दो हम देखते हैं कि प्री रिवस्ट होती है या माइं होती है तो दोनु जगह पे वैतले मोस्ट इंपोर्ट ने श्टर जस्ट एगरी अगरी में हम देखते हैं कि कासी जगह पे बारिष रुजाती है जैसे इस बार अमने जन्वरी फर्वरी में देखा था या लोकस अटेक टिड़ा अटेक जिसको बोलते हैं तो इस बार हमने देखा कि राजस्तान, घुजरात, माराष्ट्रा, हर्याना ये एरियाज में लोकस अटक काफी जादा हुए थे जिसके चलते काफी क्रॉप डेमिजेस हुआ उसका इंपक्ट हम प्राइजस पे पॉजिटिवी आते भी देखते हैं ये लैट से हैल्स्टॉम जैसे हमने अप्रेल मही में अचानक ऐसा एक्सपेक्टेड नहीं था बट कुछ जगह पे हर्यान आजस्तान यहां पे हमने हेल्स्टॉम होते विए देखा पुले वर्थी होते हुए जिसके वज़े से रभी क्रॉप में करीबन घाई जाल हेक्टर एरिया का नुपसान हुआ था जिसके चलते हमने मस्टर्ड में भी बहुत अची तेजी देखी ती और काफी क्रॉप जिस जब आपको मालूम है खड़ी क्रॉप है और बारी सो गई तो कहिना का इंपक्ट नेगेटिव क्रॉप पे डेमेजेस होगा और प्राइस बढ़ेगा ऐसे ही हम नॉन एग्री कमोर्टी पे इंपक्ट देख सकते हैं पर एक्जमपल कुरूड तो कुरूड ऑल भी कहां से ए आरवे आया था जिसकी वज़े से बिक स्ट्राउम यूएस में लेंड में अटेक्ट आई हुआ था जिसके चलते रिफाइनरी टर्मिनल प्रोडेक्शन प्रेट्पॉर्म यह सब को बंद कर दिया गया था टैंप्रेडी और जिसकी वज़े से कुरूड में हमने बड़ी त यूट अपाती वे दीखा नेचरल गैस नेचरल गैस हैंडी हब एक लोकेशन है यूएस में वहां के टेंपरिचर का इंपक्ट रहता है अगर वहां पे टेंपरिचर कोई भी चेंज आएगा जैसे वाम बैदर हो जाता है तो वहां पे कुलिंग करने के लिए नेट्र गैस विल रूल मुच अफ यूएस तो ओपन फर दवी मतलब गरम तेंपरिचर रहेगा कूलर एक्टेशन विल कंटिन्यू अक्रॉग का मीट एंड वैदर सिस्टम ट्रैक्ट थूर तो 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 अवरल हमने देखा कि इसके अंदर वैदर कंडिशन अगर गरम होता है तो इसका इ सब्सक्राइब कर देखा रहा है तो हमने कल के सेशन में एंगी में शॉट किया था हमने देखा पोरकास क्या दिखा रहा है थोड़ा सा दिमांड में ऐसीं होगा डिमांड में ड्रॉप आएगा जिसके उसे प्राइज में डॉप आना चाहिए तो वियव सीव त्रॉप यह थी द्रॉप प्रम बांसेवन्ती टू रह जा रहेंगा तो आपको ध्यान अठना है ठर्श्डे से पहले-पहले मार्केट म में गिरावाट रहेगी पर उस गिरावट पर आपको नैश्र गैस लेके ही चलना है तेक्निकली अब हम इसमें मिक्स करेंगे तो हमें पता चलता है कि 172 का अगर प्राइज ने 172 का लेवल तोड़ दिया तो हम 200 तक का भी लेवल नैश्र गैस में हम देख पाएंगे तो इस दन से हमें फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों ही मैच करके ही चलना है वैदर अपडेट हमारे टेलिग्राम चैनल पर टाइम आते रहते हैं आप टेलिग्र अगर आप ट्रॉपर काम करोगे तो आपको भी सपोर्ट मिलेगा इंडियन वैदर कंडिशन आएमडी या मौसं डॉट आएमडी डॉट यह इसका सोर्स है सारा प्रेजेंटेक्शन मैंने जो बनाया है उसको सोर्स के साथ बनाया है मैंने तो यहां से आपको पता चल जाए पेढलेगा यह राजस्तान मेंध्यपरदेश जालत जादा कम है गुजरात में लाज़ डेफीजेंसी आप जादा कम है महराष्टरा और हार्याइना, पंजब इनमें बारिश अची है तो हमें पता है कि गुजरात की ऐसी क्या-का मोटी है जो अभी सोईग हुई है तेंक यू गुपता जी आप सारे चैनल मैंने अर्ड़ी सभी चैनल का अप्रेट डाला यू कन सर्च सब्सक्राइब कर सकते हैं जितना भी पॉसिबिलिटी है हम सब अब्डेट टाम लाते रहते हैं तो इससे हमें यह पता चल जाता है कि लाज़े डेशेंसी गुज्रात में और अगस्त मंद में और ज्यादा डेशेंसी हो जाएगी तो जो अभी की स्वेंग क्रॉप्स है इन अगर हम बात करें तो यहां पे आप बीकार नेट को आपको पता चल जायेगा। मैंने यहां पर एक लीष्ट भी दिये कौन से एग्री कमोर्टी है कौन से लोकेशन को इंपेक्ट करती है लाइक चैना तो चैना रभी क्रॉप है तो अभी हमें नहीं देखना है यहां पर होता है तो यहां पर अगर कोई भी तुपान यहां कुछ होगा तो इंपेक्ट पड़ेगा फॉर एक्जामपल हम लोग अगर गवार की बात करते हैं तो गवार राजस्तान एरिया में तुबिकाने डाला तो यह था 30 जुलाई का 30 जुलाई से 6 अगस्त तक तो हमने यहां पर देखा जब जब बादल चाता है प्राइजिस में गिरावट और आप चैक कर लिजिए प्राइज मूमेंट के साथ आप देखोगे कि सुंबार तीन तारीक चार तारीक में बहेंकर तेजी आ गए थी प्राइजिस को स्ट्रॉंग जब जब बारीस नहीं जब बारीस पड़ेगी तो प्राइजिस को आसा पूल बैक आजाएगा यह काफी एक्टिव रहता है मैं था और हम लोग काफी क्रॉप्स है जिस पर यह तो एक इमिडेट इंपक्ट हो गया अगर वहां पर कोई तुपान आ गया लैंड स्लाइड हो गया ऐसा भी कुछ आपको जब बागी यह तो नाव मॉव तू अनएजर सेक्शन डैडिस काल सुइंग डिटा सो इंडिटा क्यों इंपॉर्टन यह फंडामेटल्स के अंदर काफी इंपॉर्टन अगर आपको यह पता चल जाए यह हमारे क्रॉप की सोइंग भड़ी है तो अग्वर्टिंग करेका तो हमने यहां पर स्टेट वाइस फ्लस छ्टीज नहीं एन ठीक है श्र वाह Time ने और करिस्मा करन यू स्टिव शेयर सम लिंक लाइक ऑल इंडिया का एक लिंक शेयर कर दिजिए और बाजरा का जो तीन साल का नॉर्मल एरिया है वह 1,61,390 हेक्टर का एरिया है पिछले सार 1,52,000 के करीब की स्वोई थी और इस बार स्वोईंग 168 हुई है मतलब बाजरा की एरिया बढ़ी है अगर बाजरा की एरिया बढ़ी है तो क्या होगा प्रोडक्शन अच्छा होगा प आप बाजोवाई करकें बैठेंजों तो तो थैट मिल भी प्रॉबमेर्टिंग सीलरली ग्राउंड और भी करण्षो चितना हुआ है रखतेट ू तो दर्टी का एरिया बढ़ा है रुन ऑन ता प्रॉबर floss dominant अ ईटा नहीं हुआ है तो डएफिन ट्राउने पीशे भाव कि ग्राउननट दें सोयावीन ज़िए अगर यह उगाया है तो कहीन कहीं कोई न कोई क्रॉप में तो ड्रॉप आया है हम वो क्रॉप को पकड़ेंगे जिसमें एरिया में ड्रॉप आया और उसमें तेजी आएगी और एक्जामपल कैस्टर का पिछले साल का एरिया छही लाग पिसले साल का एवरेज किसले साल सोइंग कितनी हुई थी कि पचास हजार के आसपास का और इस बार की सोइंग कितनी है अभी तक 91 मतलब सोइंग में बढ़ोत रही है इसके लिए कैस्टर आप देखो चलनी पा रहा है सोइंग में हम देखेंगे तो एवरेज 3 साल का जो है वो करीबन 1,21,000 जारका है बट इसले साल हमारा सोइंग कितना था 93,000 का इस बार की सोइंग कितनी है 147 मतलब सवा टाइम है तो डेफिनेटल सोइंग में नेगेटिव इंपेक्ट पड़ेगा और आज देखो आप बीच में बारिस का इशू था जिसकी वज़े से सोय बिंद में तेजी आई बट यह डेटा आपको पहले ही पता चल गया मतलब यह सीजन में आप पकर के चलो जो भी भाव में तेजी आईगी हमें सोय बिंद में क्या करना है तो इस लिए चैट विंदो पे डालिये अब मार्केट भड़ता क्यों है फिर भड़ता इसलिए बारिस नहीं हुई या क्रॉप डैमेज होगी ज्यादा बारिस के चलते या इंटरनेस्टल में तेजी आगी तो थोड़ा बहुत इसका सपोर्ट मिलेगा अधरवाइस सोय बीन आपको 32 का बाउसर यह तो खाली गु लेकिन सबस्यादा होता है MP में या महाराष्टा इंका डेटा ऐसे ही हर स्टेट का डेटा आता है तो हमारा वर्क रहता है केडिया एडवाइजरी हम टाइम टू टू टाइम इसीच को अनलिसिस करते हैं और आपको बताते रहते अब देको इंटरादे में तेजी मंदी सब्सक्राइब गुजरात का एरिया था एवरेज जो रहा है लास्तीन साल में एक लाग साथ हजार का था पिछले साल बावन हुआ इस बार 87 तो आप लोगे यहां पिछले साल से बढ़ा है लेकिन जो ओवराल एडिया था उससे तो ड्रॉपी है अभी भी सोंग हो रहा था पंद्रा अगस तक हमें क्लेर्टी मिलेगा लेकिन अभी 50 परसेंट हुआ है अब समझों यह देन को पिसली बार 52 तक हुआ था इस बार 87 तो पिछले साल के मुकाबले इंप्रूमेंट है नो डाउट लेकिन ओवराल एवरेज से तो कम है 50 परसेंट है अभी भी कि कॉटन है हमारा एवरेज के तीन साल का 56 अभी तक कितना हो गया था आज के दिन पिसले साल 23 इसबाग कम है इसके लिए कोटन के प्राइज में अगर कोई बोलता है बढ़ गया बढ़ गया उसके बावजुद नहीं टूप रहा है क्यों अभी तक सुइंग कम हुई है यूनमे जुन चुलाइ में स्वि मोटी घृता हम हर लेस्टिंग दिस्संबर में हूता है तो अब देखो जून यह जून लिखा होए तो जून में हमारा समй स्टार्ट होyin गाउत जैसे से अई आरिया बढ़ेगा भाह बढ़ जाएगा खैगा ala chit बाभ जाएगा सेम भे का पास अब आप देखो यहां पे जून लिखा वाई जून तक मार्केट रहा था जैसे सोईंग बड़ी इमेरेटली प्राइज में गिरावट आगई फिर थोड़ी दी कवर फिर गिरावट आगी इस दन से क्रॉप का इंपक्ट पड़ता है आपको एक फिडबैक के लिए एक लिंक शेयर किया है आप अपने इमेल डाल सकते हैं हम आपको जो भी यह प्रेजेंटिशन है लिंक से यह आपको शेयर कर देंगे आपको यह तो इस की अगर में देखें तो हमें यह पता चल जाता है कि मार्केट के अंदर अगर आप देखोगे तो कंटीन्यू हायर डिलिवरी में लग रही है क्यों लग रही है क्योंकि फीजिकल में कोई बायर नहीं है तो इसके लिए जिते भी ज्वेलर्स है यह क्या कर रहे हैं mcx में बेच कर बैठे हैं कारण उसको एक सब्सक्राइब तो इसको समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है यह पांच में नहीं है यहां पर आप देखेंगे तो पता चल जाएगा आपको के डिलिवरी कब है कैसा लग रहा है और इसका स्टॉक का भी मिल जाता है जैसे डिलिवरी के लिए अगरी के लिए कहां जाना पड़ेगा एं NCCL NCCL के वेबसाइट पर जाना है डिलिवरी में जाना है डिलिवरी के अंदर आपको यहां पर मिल जाएगा जुलाई 2020 एलोकेशन्स एंड डिलिवरी यहां पर आपको पता चल जाएगा कि कॉटन सीड और के में 6600 के आसपास के डिलिवरी ए जुलाई में होनी थी इसके आप देखोगे तो जुलाई मंत में बारा परसेंट का फॉल कॉर्टन सीड और केक में आया वाइस सो रुपे से कहां तक तूटा नीचे में लो क्या मारा था भी कॉटन सीड और कोई कोई बता सकता है जो एगली में काम कर रहा है कि बिल्कुल 1700 तो कुमावत जी आपने अगर यह रिपोर्ट देखी होती तो मैंने भी जो सेशन लिया था वेविनार कॉटन सी उसमें मैंने क्रियरली बोला था कि जुलाई के फर्स्ट वीक तक मार्केट समलेगा जो समलेगा उसके बाद भारी गिरावट आ सकती उसका कार तो जिसके चलते डिमांड नहीं है डिलिवरी है अभी लेवल तो मार्केट उटेगा ही उटेगा सिमिलरली कैस्टर के अंदर जुलाई में बद तीसो ही है खाली तो ज्यादा फर्क निया है चैने में 3700 तो चैने में बारवार में जब जम पाता है इमिडेटली फॉल आ ज जो गया आप समझ रहे हो तो आपको यह सब चीज़ देखना पड़ेगा हां अगर आप नहीं देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हम लोग अभी नेक्स मन्त से जो भी ऐसे मेकनिजम से उसको और हम लोग अप्रेट कर रहें आपको एक क्लेर्टी मिलती कि रहे कि मार्केट में हो क्या रहा है लेट्स मूव अगि एडीडी यह भी इंपॉर्टेंट है एडीडी डेटा सजाइस्ट हाउ मच कौन्टिटी इस एक्सपेक्टेट टूबी डिलीवर्ड फ्रम वेरहाउस तो एक्टेंग डिलीवरीवल डेट इसे हम यह पता चल जात है कि कौन सी सर सोना चांदी आज वी की रहेगा देखना बनाई फुरा तो एडीडी वाइस भी हमें पता चल जाते कौन सी डेट का माल कितना है तेक एक्जांपल कैस्टर कैस्टर में सबसे बड़ा माल है दस बारा पार्टन में पढ़ा हुआ है तो आप समझो तो यह को कि बड़ा बड़ा यहां पर है 10-12 तो यहां पर आम एक बड़ा इंपक्त पढ़ सकता है इस अंसे अगर आप आप अनुराइस करोगे तो आपको यह पता चल जाएगा कि जहां पर डिलिवरी ज्यादा लगनी है वहां पर माल में दबाव आ सकता है और कोरिंडर में देखा अकोला में दस दस का माल पड़ा हुआ है दस नौ पे है दस आठ पे है ताइम-टू-टाइम हायर लेवल पे दबाव बन सकता है सिमिलर्ली सिजनेलिटी यह मैं हमारी एक रिपोर्ट ही निकलती हर मैंने इसको भी आप यूज कर सकते हैं इससे जैसे मैंने बताया कमोड़ी के सिजनेलिटी फिक्स होती है कभी भी आप देखिए जिंक हमेशा जूम में बढ़ता है ऑन एबरेज तो हमने देखा इस बार बढ़ा है कि मही में प्रॉपर कोई नियोज आगे जिसकी वैसे चलाए अपरेल में आप देखो तो हमेशा बढ़ा है तो इस दंसे भी आप उसको एनलाइज कर सकते है तो गोल्ड में अगर आप देखोगे पंडामेंटल नियूज अपनी जगह पे थी बट अगर आप दे बहुत ही बड़ी तेजी देख चुके हैं 7% से जादा की तेजी देख चुके थे हम लोग अब प्राइजस में थोड़ा बग पूल बैक आ रहा है लेकिन सब्टेमबर देखो आप सब्टेमबर में हमेशा बड़ी गिरावट और ऑक्तोबर में तेजी तो आप समझ जाओ प्राइब के बहुत हम लोगे माढकर सब्टेमबर की मंदी में खरी दिये औक्तोबर में फिर से बेच है नवेमबर में आपको कि arising पल सब्रबर ऑ होने के सब्सक्राइब की मंदी में खरीदेंगे ऑक्टोबर की तेजी में नमवेंबर की मंदी में खरीद सकते हैं जो दिसमबर जनवरी फरवरी तीन मैने तक चलेगे क्यों साधी के सीजन भी रते डिमांड भढ़ जाती है क्लियर चांदी चांदी का भी पैटन सेम आप देखो अगस्ती तेजी में बेचो सब्सक्राइब की तेजी में बेचावा माल लिए प्रेजबाइब कर लो ऑक्टोबर की तेजी में निकल जाओ नवेंबर की मंदी में पिर से आप बेच सकते हो दिसंबर जनवरी फरवरी में फिर तो यह पैटन फिक्स है तो इसकी रिपोर्ट फ्री ऑफ कॉस्स हम लोग टाइम टो टाइम हर मन्त पे देते हैं तो उसके साब से भी आप अपनी पोजिए नैच्रल गैस नैच्रल गैस मैं कम से कम जी पे भी कम हम कर डाजां के पता है जून में भी का मैंने मही में भी का कि जू जूलाी के बाद मैंचर घज्ट में बहैंकर अज़ी रहेगी ए अगस्त में तेजी आपकियो आंसन्यर्डी ख़़ती ए अगस्त में सब्टेंबर में तेजी sna np.N Beeji सर में बेच दूँ यहां पर बहुत तेजी आगे क्यों बेचना है सप्टेंबर देखो पिसे तीन साल से कंटीनु तेजी आई भी है चलेगा तेजी इस बार कुछ कंपनी बंद भी कर रही है तो भाव तेजी आएगा तो नेचरल गैस में मुझे लगता है 200 का लेवल अगर हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है प्योर्ली ऑन दा बेस ऑफ सेजनेलिटी टेक्निकल एप्लाइक करो आपको आगे का टार्गेट दिख जाएगा क्लियर रहे कि नेक्स्ट कॉपर चलो किस ने हो हां मैंज जी ने कॉपर के लिए बोला हम यह पर का भी है कॉपर का आप देखेंगे तो देखो सिजनालिटी क्या दिखाता है एक परसंट की पॉल तो यहां पर हमने पॉल देखा अभी आगे का देखते हैं अगस्त में क्या बोलता है कि अगस्त में पिछले दो साल में गिरावट आई ही है कि कि विजुच में तेजी भी थी बट हमने देखा आल्रेडी हमने चार मेने की तेजी देख चुके है 400 रुपे से 500 रुपे का भाव दिखा चुका है और फिछले दो साल में गिरावट है टेक्निकली भी थोड़ा वीग दिखा रहा है तो कहीं ना कहीं हम लोग उसको कि बेच के ही काम करना चाहिए क्योंकि अगरत और सब्टेंबर ज्यादा करके मार्केट में गिरावट का रूप रहता है नोड़ा गौर्मेंट ने जितना इंजेक्शन दिया था चाइना ने यूएस ने रूप ने वो इंजेक्शन का जैसे ही असर खतम होगा बेस में गि बेज लैवल पेाइन से बचे क्लेर जैवरिवांट निकाला विवसं पता चलता अगस्तो रस्टमब्र इंगे यह एंग गोट ए नंव District creator कि यूंग ए तो डेटा आजाता है इसके लिए गिरावट बनती है इसका असर आप देखोगे तो जून में आ गया था बर जुलाई में बारीज थोड़ी सी कमजोर पड़ी लास्ट में इसकी वज़े से प्राइज में एक रिकवरी आई थी कितने की 60-70 पॉइंट की जबकि आप देखो मह अधरी में 38 के उपर का बाहु था तो continue यह पॉल रहेगा थो परसेंट से अधर का आ गया है तो आप समझ के चलो कि आपको अगस्ट और सब्टेंबर में बीच के ही काम करना है सिमिरली सोया भी यह दिमांड के ओपर सलता है रैं कॉटन सीट और के अगस्ट में तेजी सब्टेंबर में 22 बंदी 2012 से आज तक ऐसा कोई मैना नहीं गया है ऐसा कोई साल नहीं गया है जिसके अंदर सब्टेंबर में तेजी आ गई हो अन्लेस एंटिल कोई बड़ा कारण ह तो अगस्ट में तेजी और अगस्ट की तेजी में बेचो जो सब्टेंबर में गिरेगा क्लियर कि दैन बिल मूब टू कॉटन टॉप टैंग जस्ट झाल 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 प्रिपोर्ट आप इसको में से वेब्साइट पर जाओगे तो आपको रिपोर्ट सेक्षिन के ने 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 यहां को बताता है कि मार्केट में जो बड़े प्लेयर है उनका क्या पोजिशन बहुत इंपोर्टेंट है प्लीस थोड़ा से नोट कर लिजे इसको तो यह हमें बताता है कि टॉप 10 क्लाइंट है उनकी क्या पोजिट टेक एक्जांपल इस तारीक की मतलब कल की रिपोर्ट है इसमें अगर हम टॉप 3 का भी नंबर लेखे तो क्या दिखा रहा है एल्यूमिनियम में 265 लॉट्स का एक सिंगल आदमी है जिसने पोजिशन बढा रखती है जबकि एक आदमी ने सिंगली 122 लॉट्स का बेचान कर रहा है तो अगर आप इसका कैलकुलेशन करोगा तो आपको पत नीचे आता है बड़ वापस रिकवरी आ जाती है क्यों आ जाती है सर कॉपर में एक सिंगल आदमी है जिसके फंद्रा सो लॉट का बाय करके बैठा हुआ है दूसरा आदमी है जो 400 लॉट करी बन ले रखा है तीसरा आदमी है जो 200 लॉट लेकर रखा हुआ है लेकिन विक खाली वाले कितने हैं तो कहां से बंदी आ जाएगी अनलेशन एंटिल कोई बड़ा सेलिंग नहीं बनता है तो यह रिपोर्ट आपको क्या बताएगा कि मार्किट का सेंटिमेंट किया है आई विल रिक्वेस्ट माइटीम आपको इसका लिंक चाहिए चैट विंडो पे या सिप्यों में अरिश्ट आज तो बहुत गिरावट आगी सर आपको बड़ा माल बेचना नहीं है क्यों कोई एक बड़ा प्लेयर है जिसने करीबं 3,900 लॉट वाय कर रखा है मेभी मेभी उसकी पोजिशन इंटरनेशनल में या और कहीं पर उसमें हैंजिंग कर रखी है या आपको उसका जिस्टिफाइं नहीं देता है मैं अगिन बोलता हूं हर सीज के दो मतलब होते हैं कभी भी ध्यान रखिए ग्लास आदा है तो हम बोल सकते हैं आदा भरा हुआ है आदा खाली है या भरा हुआ है कुछ भी हम बोल सकते हैं ओके लिंक शेर कर दी करिए आपको यहां पर आप देखिए सीपीओ में एक सिंगल आदमी है और आप ध्यान रहा को छोटे छोटा छोटा चोटा करने वाले कभी भी मार्केट आरेक्शन नहीं देते हैं जिनकी बड़ी पोजिशन होती है वही मार्केट को चलाते हैं तो यहां पर अमें क्या पता चलता है कितना चार लॉट बाइक रखा है तो आप सोचो जो आदमी ने चार जार लॉट बाइक कर रखा है वह बिल्कुल इंफॉरमेशन लेकर बैठा हुआ है तो अगर आप बोलते हैं तो अगर आप बोलते हैं तो यहां से आपको यह पता चल जाता है कि मार्केट का ओरल सेंटिमेंट क्या है है मैं अगें बोलता हूं यह एक्सपेक्टिक्शन से एक्जैट चीजे नहीं है कि सामने वाले ने और कहीं पर बेच रखा है उसको हैजिंग करने के यहां पर बाता चल जाएगा कि और सेंटिमेंट क्या है जो बड़ा प्लेयर है उसकी पोजिशन क्या है सिमिलर्ली अगर हम अग्री की बात तरे तो अग्री के अंदर आपको कहां मिलेगा यह मार्केट डेटा के अंदर मिल जाएगा टॉप 10 मैक्सिमम ओवाई वाले लेट सी कैस्टर अब कैस्टर में देखेंगा तो लड़ाई दोनू मिक्स है यह थैंटीसों के बायर है फैंतीसों के चैलर अलमूस्ट मैंच कर रहा है चैना चैना उपर क्यों नहीं जा रहा जब जब उपर जाता है वापस गिरावाड अज इसलिए नहीं जा रहा है कि 16,000 के 16,000 के सिंगल बायर है और 24,000 के सिंगल सैलर है तो चैना थोड़ा भी उपर जाएगा वापस सेलिंग पर जाएगी को गिर रहा था 13,000 के अभी डिलिवरी काफी लगी ती इसके चलते हो सकता है शॉर्ट पोजिशन यह वाली होगी तो सबसे आधा माल पड़ा कि 16,000 के सब्सक्राइब कर रहे हैं तो यह रिपोर्ट को हम इस दंग से पता कर सकते हैं कि मार्केट का सेंटिमेंट क्या जैसे अग्री डैस्क है अग्री डैस्क में 15 पोजिशन की कोटिटी चोटा है बटे को रोल आदमी लेगा कोई बड़ा पोजिशन बना रहा है तो ब इन पैले तीम उनकी क्या पोजिशन है लास्सेशन इस इस इंटरनेंशल प्रैजें इंटरनेंशल पाईज़ इंकले इंपॉर्ट्फलिच यह हमारे यहांपर जाएं sao tukya मार्ट मेंन आता है वहां इंटरनेशन मार्केट को देख कर लिए लागा तैंट्वेर्च दिए म इंपेक्ट हमारे यहां पड़ेगा ही पड़ेगा तो हम एक यह फिन्विस करके मेरा डैस्बोर्ड है यहां पर आपको एक सिंगल क्लिक पे करें कि पता चलता है कि equity market में तीजी है wink मतलब रिस्क कम हो रहा है कि द्वाइए जिसके वाज है in the market没有 धॵाई यहागी रिस्कमरा तो स शनाचांधी तूटना चीए अचाय। पूरर है रहे है कुरुड बढ़ेगा बेस मेटल फोड़ा बहुत बड़ेगा क्यों इंडर्सिल एक्टिविटी बढ़ जाएगी नेचर गैस में तेजी आगई बॉन्ड में क्या सिनेरियो है तो याबीन इंटर्डेशल में तेज है कल या परसोका होगा आजका नहीं है यह दैन सोया ओईल में क्या सीन है है वीड में क्या सिन करन्सी तोलर जंडेक का दए कर जाया है यह आपको एक सींपल स्टैन्ड में पाता चल जाएगा की मार्केश में सिनेरियो क्या बना हुआ है यहाँ पले इस दून आप अपना मार्क बास अखा सकते हों यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि LMEP निकल 14,000 का भाव चल रहा है आज 10 वीग दिखा रहा है Natural Gas 2.19 का भाव चल रहा है आज 2 टका डाउन दिखा रहा है Sonat 2,35 का भाव चल रहा है और आज 1 टका तेजी दिखा रहा है Chandi 28,25 दॉलर चल रही है जो 4 टका ओपर दिखा रही है इस डंग से आपको यह पता चल जाता है International Market is most important Team can contract Mr. Gaurav Agarwal को कुछ इशू आ रहा है Telegram channel, you can help them out Similarly, यह है Conversion बहुत बार बोलते है Sir, आपने तो बोल दिया यह 2000 कितना है 2,26 का भाव चल रहा है गोल लेकिन इंडिया में कितना तो उसके लिए Conversion आप इसका प्रेंट स्टेंड मार सकते हैं नहीं तो यह PPT में मिल जाएगा यहां पर मैंने Conversion दिया Let's say Gold का बाव है 2000 दॉलर उसके अंदर CIF Charges होता है 1 दॉलर का फिर हम लोग सो Convert करेंगे इसमें वहां पे Trounce में होता है ग्त्राउंड से केजी में यहां के प्यूर्टी ट्रिमाइ नहीं होती है हमारी प्यूर्टी 995 होती है यह देन हमारा एक्षेंग रेंजरे नहीं होता है देन इंपो ड्यूटी होती है ऐसे करके हम लोग पता कर सते हैं कि international के मुकाबले हमारा सोना सस्ता है या महेंगा है अगर पैरेटी नहीं है तो बहुत लोग पैरेटी बिठाते हैं मतलब इंडिया में सस्ता है तो बहुत जन क्या करेंगे इंडिया में गोल्ड बाय कर लेंगे इंटरनेशनल में इंडिया है ट्रेड करना बट आप पर हैज कर सकते हैं तो उसके साफ़ साफ़ पोजिशन आप शाल रहा है आप इसको करन से मुल्डिप्लाइ करो आपको एज़ेट प्राइज प्राइज पर मिल जाएगा नेचल गेसी इंटरनेशनल में 2.18 चल रहा है एक अगरा मैटल नौन अग्री की बात करें तो दिमांड शप्लाइज इंफलेशन का डट असंट्र बैच इंटर अंसोन इंपर ड्यूटी इंजियां ज्वल्री मर्केट कैसा मुपर्में रिजल्य कारेंसी प्रिशन वालेटिशन वालेटी टैसी एक और दिवेशन अरशे यह इंपोर्ट एक्सपोर्ट यह सब डेटा इंपक्ट करता है विद इस मैं फिनिश करता हूं हमारी सिस्टर कंशाने केडिया कैपिटल इंकेस इफ यू फिल कि आपको एक ही प्लेटफॉम पे एक्विटी, कमोर्टी, करंसी, मीचल फंट ट्रेट करना है अगर आपको एडवाज़ी के कुई भी अप्डेट सेजी तो हमारा आपको मिल जाएगा वहाँ पर आप डाम्लूड करके उसमें आप अप्डेट्स ले सकते हैं साथ में टेलिग्राम चैनल पे भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं विध इस इफ फिनिष्ट मैं सेशन